हरे Krishna. Bhagavad Gita का अनमोल ज्ञान लेने के लिए सब्सक्राइब करें GIVEGITA channel को और हाँ, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें।
अब जीतने का मतलब समझो पहले, उसका मतलब मन का स्वभाव इसमें क्लियर हुआ है। क्या क्लियर हुआ मन का स्वभाव? जीता किसको जाता है? जिसका कि नेचुरल नेचर क्या होता है, स्वाभाविक नेचर क्या होता है, बताइए प्रभु। अरे स्वाभाविक तो वो शत्रु है, परंतु आपको उसको जीतना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? उसका स्वाभाविक नेचर क्या है शत्रु का, ये ध्यान रखिए, इसे समझिए इस बात से कि स्वाभाविक स्वभाव क्या है उसका, उसका natural nature. What is this natural nature? The natural nature of the mind is anti atmagyan. जो स्वाभाविक स्वभाव है मन का, वो आत्मा का उद्धार के लिए नहीं है, आत्मा के पतन के लिए। समझ में आया? ये स्वाभाविक है, इसलिए उसको क्या करना पड़ेगा, हमें जीतना पड़ेगा। उससे हमें इसका आप पता लग गया आपको, मन आपका नेचुरली जो स्वाभाविक नेचर ऐसा क्यों है? आप बोलोगे ऐसा क्यों? प्रश्न उठ सकता है ना कि ऐसा क्यों जी, मन का स्वाभाविक नेचर शत्रु क्यों? आत्मा का स्वाभाविक नेचर क्या है? नेचुरल स्वभाव क्या है आत्मा? To be a friend of the Divya, Divya का मित्रता, दिव्य की लाइन पे चलना। और भौतिक क्या होता है? बिल्कुल ऑपोजिट, दिव्य से विपरीत। आत्मा दिव्य से साठगांठ करती है, मित्रता करती है। किससे करती है? और मन भौतिक है, तो ऑपोजिट होना चाहिए। परंतु फंस गए, मन की सहायता के बगैर काम नहीं हो सकता, उद्धार नहीं हो सकता। समझ रहे ना ये सब कि कैसे साइकिल में फंस गए। ये फंसे नहीं हम फंसना चाहते थे। अरे यदि आपको याद रह जाए कि मैं आत्मा हूं, तो जो आप भगवान से विद्रोह करना चाहते हैं, आप भोक्ता बनना चाहते हैं, वो आप बन ही नहीं सकते, वो आप बन ही नहीं सकते, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि वो आत्मा का स्वभाव ही नहीं, वो आत्मा का स्वभाव है, उसका नित्य स्वभाव नहीं है। जैसे पानी का नित्य स्वभाव क्या है? तरलता। क्या है उसका? कब? जब वो अपने स्वाभाविक स्थिति में हो, राइट? जब कोई नैमितिक मतलब एक्सटर्नल फैक्टर उस पर एक्ट नहीं कर रहा हो, ठंड या गर्म, गर्म में भाप बन जाती है और ठंड में हार्ड हो जाती है। परंतु अपनी नेचुरल, अपनी स्वाभाविक स्थिति में जब पानी होता है तो कहते हैं ना रूम टेम्परेचर, क्या कहते हैं उसको? नॉर्मल टेम्परेचर, उसके अंदर वो तरल होती है, ये उसका स्वभाव है। इसी तरीके से भौतिक का स्वभाव इसे मन कह रहे हैं हम, मन की बात कर रहे हैं ना। शरीर तो और ज्यादा जड़ है, मन से ज्यादा जड़ है। आपकी बुद्धि दुश्मन नहीं है प्रभु जी। किसको कहा है भगवान ने? मन को कहा। मन ही बुद्धि को दुश्मन बनाता है, शत्रु बनाता है। मन ही इंद्रियों को शत्रु बनाता है, क्योंकि इंद्रियों का राजा कौन है? मन है। अरे अगर राजा शत्रु है किसी देश का, तो पूरा किंगडम शत्रु हुई कि नहीं हुई, बताइए आप मुझे? हैं? सब राष्ट्रवादी लोग तो शत्रु हो ही जाएंगे, नहीं हो जाएंगे?
हरे Krishna. Bhagavad Gita का अनमोल ज्ञान लेने के लिए सब्सक्राइब करें GIVEGITA channel को और हाँ, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें।